नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv, मैं अनुज कुमार। आइए शुरू करते हैं आज का न्यूज बुलेटिन मेन हेडलाइंस के साथ। मुख्यमंत्री चार मार्च को पेश करेंगे himachal बजट। तेईस फरवरी को राज्यपाल के अभिभाषण से होगी सत्र की शुरुआत। मेजर मनकोटिया की विश्वसनीयता कितनी सभी जानते हैं। धर्मशाला में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने किया पलटवार। एन एच एम कर्मचारियों की हड़ताल खत्म, सरकार से आश्वासन मिलने के बाद कल से लौटेंगे काम पर। खत्म हुआ स्कूलों का सूनापन, एक महीने बाद लौटी रौनक, पहले ही दिन लगी कोरोना की दूसरी डोज। जहरीली शराब कांड में नया खुलासा, सात लोगों की मौत से एक दिन पहले बॉटलिंग प्लांट में आबकारी विभाग ने डाली थी रेड। तीन सौ फुट गहरी खाई में गिरी कार, चार लोगों की मौके पर मौत। सुंदरनगर के निहरी में पेश आया दर्दनाक हादसा। बारिश बर्फबारी से प्रचंड शीतलहर की चपेट में himachal, तीन सौ से ज्यादा सड़कें ठप, अंधेरे में समाये कई क्षेत्र। और अब आगे बढ़ते हैं विस्तृत समाचारों के साथ। Himachal Pradesh विधानसभा के तेईस फरवरी से शुरू होने जा रहे बजट सत्र का शेड्यूल फाइनल हो गया है। सालाना बजट कब पेश किया जाएगा, किस दिन कौन सा कार्य होगा, सबका समय तय हो गया है। आइए विस्तार से डालते हैं नजर। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर चार मार्च को अगले वित्तीय वर्ष का बजट पेश करेंगे, जिसे पंद्रह मार्च को पारित किया जाएगा। बजट सत्र में चालू वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुपूरक बजट का छब्बीस फरवरी को पारण होगा। इस बार नए संशोधित वेतनमान के लागू होने की वजह से ये बजट बढ़ा हुआ होगा। तेईस फरवरी को बजट सत्र की शुरुआत राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के बजट भाषण से होगी। चौबीस फरवरी को शोकोद्गार होगा और छब्बीस फरवरी से राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होगी। तीन मार्च को गैर सरकारी सदस्य दिवस होगा और चार मार्च को जयराम ठाकुर अपने कार्यकाल का पांचवां बजट पेश करेंगे। बजट अनुमान पर सामान्य चर्चा सात मार्च से शुरू होगी। इस चर्चा का समापन एवं मतदान ग्यारह मार्च को होगा।
मंडल मिलन कार्यक्रम के तहत मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर गुरुवार को धर्मशाला पहुंचे। पहले दिन उन्होंने इंदौरा, शाहपुर और भटियात मंडल भाजपा के कार्यकर्ताओं संग बैठक की। बैठक से पहले हुई पत्रकार वार्ता में उन्होंने मेजर विजय सिंह मनकोटिया को आड़े हाथ लिया।
मुख्यमंत्री ने गुरुवार को धर्मशाला में कहा कि सुंदरनगर में जहरीली शराब प्रकरण के आरोपी सलाखों के पीछे हैं। इस मामले में पुलिस अपना काम कर रही है। पूर्व मंत्री मेजर विजय सिंह मनकोटिया के आरोपों पर मुख्यमंत्री ने कहा कि मनकोटिया के बयान पर वह कोई टिप्पणी नहीं करना चाहते। मनकोटिया की विश्वसनीयता कितनी है ये प्रदेश की जनता भी बखूबी जानती है।
देखिए, मनकोटिया जी के बयान पर मैं कोई ज़्यादा टिप्पणी करना उचित नहीं समझता हूँ। उनकी क्रेडिबिलिटी के विषय को लेकर के सारा प्रदेश जानता है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, जो घटना हुई है दुखद हुई है और जिसने जितनी सख्त कार्रवाई हमने की है आज से पहले कभी भी माफिया के खिलाफ नहीं हुई है। और ये माफिया कौन है इस पर भी नज़र मारने की आवश्यकता है। उनका इतिहास निकल रहा है, उनकी पहचान आपके सामने है। तो इसलिए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि हमने सख्त कार्रवाई करने के लिए कहा है और ऐसी कार्रवाई जो आने वाले समय के लिए एक उदाहरण बने।
पत्रकार वार्ता के बाद सी एम ने इंदौरा, शाहपुर और भटियात मंडल के भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की और आगामी विधानसभा चुनावों पर चर्चा के साथ ही सरकार की उपलब्धियों को आम लोगों तक पहुंचाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि मंडल मिलन कार्यक्रम काफी सफल रहे हैं। बैठकों से कार्यकर्ताओं की बात सुनने का मौका मिलता है, साथ ही अहम सुझाव भी मिलते हैं।
तो ये मंडल मिलन का कार्यक्रम हमारा ही काफ़ी दिनों से चला और उसमें बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं सभी कार्यकर्ता और सभी कार्यकर्ताओं की ओर से बहुत ज़बरदस्त इस बात के लिए आग्रह है कि सभी मंडलों में अठासठ के अठासठ मंडलों में इस कार्यक्रम को किया जाए।
सरकार से आश्वासन मिलने के बाद नेशनल हेल्थ मिशन के अनुबंध कर्मचारियों ने हड़ताल खत्म करने का फैसला लिया है। गुरुवार को कर्मचारियों के साथ हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के कर्मचारियों की हड़ताल खत्म हो गई है। अब सभी कर्मचारी शुक्रवार से काम पर लौट आएंगे। सचिवालय में देर शाम कर्मचारियों को मिले आश्वासन के बाद यह फैसला लिया गया। स्वास्थ्य विभाग ने एन एच एम कर्मचारियों की सभी बड़ी मांगों को तीन महीने में पूरा करने की बात कही है। बैठक में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ऑनलाइन जुड़े थे। कर्मचारी संगठन के प्रतिनिधियों ने इस दौरान अपनी मांगे स्वास्थ्य विभाग के आला अधिकारियों के समक्ष रखी। उन्होंने कहा कि एन एच एम कर्मचारियों के लिए नियमित पे स्केल का निर्धारण नहीं किया गया है। इसके अलावा कर्मचारियों के लिए कोई भी एच आर पॉलिसी नहीं बनाई गई है, जबकि उन्होंने न्यूनतम वेतनमान का मुद्दा भी बैठक में जोर शोर से उठाया। इसके बाद एन एच एम कर्मचारियों की मांगों पर स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर राजीव सैजल ने जल्द विचार करने की बात कही। स्वास्थ्य मंत्री ने इन मांगों को पूरा करने के लिए एक कमेटी के गठन की भी बात कही।
कोरोना महामारी के चलते एक महीने से बंद himachal के स्कूलों में गुरुवार को रौनक लौट आई। हालांकि बच्चों को पहले ही दिन भारी बारिश का भी सामना करना पड़ा, मगर विद्या के मंदिर पहुंचकर बच्चे काफी खुश दिखे। प्रदेश के स्कूलों का सूनापन गुरुवार को दूर हो गया और एक महीने के बाद छात्रों की रौनक से परिसर गुलजार हो उठे। इस दौरान छात्र दिन भर कक्षाओं में पढ़ाई करते नजर आए। हालांकि खराब मौसम ने जरूर छात्रों की मुश्किलें बढ़ाई, जिस कारण कम ही संख्या में छात्र स्कूल पहुंच पाए। इसी बीच स्कूलों में छात्रों को कोविड की दूसरी डोज भी लगाई गई। स्कूलों के प्रवेश द्वार पर थर्मल स्कैनिंग करने सहित सोशल डिस्टेंसिंग की तमाम व्यवस्थाएं पहले ही स्कूल प्रबंधन द्वारा कर ली गई थीं। स्कूल पहुंचने पर छात्रों को वैक्सीन की दूसरी डोज भी लगाई गई। एक माह बाद स्कूल पहुंचे छात्र काफी उत्साहित दिखे और कईयों ने बताया कि एग्जाम से पहले स्कूलों का खुलना उनके भविष्य की राह तय करने में सहायक सिद्ध होंगे। सुंदरनगर में जहरीली शराब कांड की जांच की रिपोर्ट को आबकारी विभाग प्रवर्तन निदेशालय को सौंपने की तैयारी कर रहा है। मामले में क्या हुआ है नया खुलासा, आइए जानते हैं।
सुंदरनगर के जिस बॉटलिंग प्लांट से निकली शराब को पीने से सात लोगों की मौत हुई थी, उस प्लांट पर आबकारी विभाग की टीम ने दो दिन पहले रेड डाली थी। रेड में अनियमितताओं का खुलासा हुआ था और विभाग ने कागजी कार्रवाई संचालकों के खिलाफ शुरू कर दी थी। आबकारी विभाग ने ये दबिश गुप्त सूचना के आधार पर अठारह जनवरी को दी थी, जबकि उन्नीस जनवरी को ये पूरा घटनाक्रम सामने आ गया। इस पूरे मामले की जांच एस I T कर रही है। मामले से जुड़े तमाम लोगों से पूछताछ की जा रही है। आबकारी विभाग में भी इस मामले को प्रवर्तन निदेशालय को सौंपने की तैयारी चल रही है। मामले में अब तक हुए खुलासों के बाद तमाम कड़ियों को जोड़ते हुए आबकारी विभाग ने ये कदम उठाने का फैसला किया है। आबकारी विभाग में तीन बॉटलिंग प्लांट का लाइसेंस रद्द किया है। इसके अलावा छह हजार चार सौ लीटर अवैध स्पिरिट बरामद किया जा चुका है।
सुंदरनगर में बुधवार देर रात एक दर्दनाक सड़क हादसे में चार युवकों ने दम तोड़ दिया। हादसा इतना भयानक था कि कार के परखच्चे उड़ गए और मौके पर ही सवारों ने प्राण त्याग दिए।
सुंदरनगर के निहरी में गुलोह नामक स्थान पर एक कार के तीन सौ फुट गहरी खाई में गिर जाने से चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे का पता चलते ही स्थानीय लोगों ने मृतकों को पुलिस के सहयोग से बाहर निकाला। मृतकों की शिनाख्त बुद्धि सिंह पुत्र रोशन लाल, हेमराज पुत्र मोहनलाल, कुशाल सिंह पुत्र गोविंद गांव पनियाली और यादव कुमार पुत्र दिलूराम गांव गहरा तहसील निहरी के रूप में हुई है। हादसे की वजह तेज रफ्तार और लापरवाही बताई जा रही है। डी एस पी सुंदरनगर दिनेश कुमार ने बताया कि पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों के सुपुर्द कर दिए हैं और दुर्घटना की जांच शुरू कर दी है।
हादसे के कारणों की अभी पुलिस जांच कर रही है कि क्या कारण रहा। वहाँ गाड़ी, क्योंकि जिस स्थान से वो गाड़ी गिरी है वहाँ बहुत गहरी खाई है और रात का समय था, लेकिन इसकी जांच करेंगे। जांच के बाद ही पता चल पाएगा कि ये हादसा किस प्रकार से, किस कारण से हुआ है।
भारी बारिश और बर्फबारी के चलते himachal एक बार फिर शीतलहर की चपेट में आ गया है। बुधवार देर रात से जारी हिमपात और वर्षा का दौर गुरुवार को दिन भर जारी रहा। विभाग की माने तो अगले एक दो दिन तक मौसम ऐसा ही रहेगा। मौसम विभाग के येलो अलर्ट के बीच गुरुवार को पहाड़ी इलाके जहां सफेद चांदी से नहा उठे, वहीं मैदानी इलाके बारिश से तर हो गए। लाहौल स्पीति, कुल्लू, किन्नौर, शिमला, सोलन, मंडी, सिरमौर, चंबा और धर्मशाला में भारी बर्फबारी हुई है। हिमपात से लाहौल और पांगी किलाड़ का कुल्लू मनाली से संपर्क कट गया है। राज्य में तीन सौ से ज्यादा सड़कों पर यातायात ठप हो गया है, जबकि बिजली के ट्रांसफार्मर सहित कई पेयजल परियोजनाएं प्रभावित हो गई हैं। नारकंडा में एन एच पांच और जलोड़ी जोत में तीन सौ पांच हाईवे पर यातायात बंद है। चौपाल का शिमला से संपर्क कट चुका है, जिसके चलते कई गाड़ियां यहां फंस गई हैं। पर्यटन नगरी मनाली और लाहौल में बर्फबारी से एक बार फिर जनजीवन प्रभावित हो गया है। बर्फबारी का क्रम सुबह से जारी है। अटल टनल के दोनों छोर फिर बर्फ में समा गए हैं। लाहौल घाटी में एक सौ तीस से अधिक संपर्क सड़कों पर बसों के पहिए थम गए हैं। उधर पर्यटन नगरी डलहौजी में बर्फबारी से क्षेत्र की तस्वीर बदल गई है। बर्फ की सफेद चादर में लिपटी पर्यटन नगरी बर्फिस्तान जैसी नजर आ रही है, जबकि धर्मशाला के नड्डी में ताजा हिमपात से क्षेत्र जन्नत जैसा नजर आ रहा है। और अब चलते चलते में कुछ बड़ी खबरें। कैसा हो himachal का बजट, सरकार ने लोगों से मांगे सुझाव, पंद्रह फरवरी तक ईमेल के जरिए भेजें राय। सात से प्रैक्टिकल, तेईस फरवरी से पेपर, Himachal Pradesh तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने जारी किया एग्जाम का शेड्यूल। बिलासपुर में पंजाब बॉर्डर पर स्थापित होंगे नौ नाके, पड़ोसी राज्य में चुनावों के चलते बीस फरवरी तक सील रहेंगी himachal की सीमाएं। और प्री प्राइमरी के लिए शिक्षकों की नियुक्ति में अभी देरी, एस एस ए ने फिलहाल जे वी टी को ही ट्रेनिंग देने का शेड्यूल किया जारी। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। रात नौ बजे देखना ना भूलें राज्य की बात राजेश मंडोत्रा के साथ। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।